So hey guys welcome back to the E R great YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं Relay के बारे में। इससे पहले मैंने आप लोगों को कभी नहीं बताया है, लेकिन आज मैं जो भी चीज़ बताऊंगा इस Relay के बारे में वो बहुत ही काम आने वाला है आप लोगों को। कोई भी Circuit में आप इसे ऐड करना सीख जाओगे और यह SPST या फिर SPDT का Relay यूज करके कोई सा भी Circuit को ऑटोमेटिक कर सकते हो। जैसे कि कोई भी Circuit बनाए हो तो उसको मैनुअली आप ऑन ऑफ करते होगे, लेकिन इसके बारे में जानने के बाद ना ऑटोमेटिकली टर्न ऑन या टर्न ऑफ हो जाएगा वह Circuit. तो आइए जानते हैं हम इस Relay के बारे में। सबसे पहले आप ये जानिए कि Relay होता क्या है। गाइज Relay भी एक प्रकार का स्विच है, लेकिन यह ऑटोमेटिकली हमारा काम करता है। इसको काम कराने के लिए हमें पावर सप्लाई देना होता है। अलग-अलग Relay का अलग-अलग इनपुट वोल्टेज पावर सप्लाई होता है। जैसे कि मेरे पास दो वोल्टेज लेवल का Relay है, एक है 12 वोल्ट का और दूसरा है 6 वोल्ट का। ये डीसी वाला Relay है, तो यह डीसी पावर सप्लाई में हमारा काम करेगा। स्विच का मतलब जैसे कि इसमें क्या होता है कि 12 वोल्ट का यह Relay है, तो इसमें हम 12 वोल्ट का पावर सप्लाई जैसे ही देंगे ना तो यह स्विच को ऑन कर देगा, और पावर सप्लाई जब नहीं देंगे तो स्विच को ऑफ कर देगा। यह काम कैसे करता है और इसका पिन कौन-कौन सा होता है, आइए सबसे पहले मैं अब उसको बताता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए टोटल 5 पिन दिख रहा होगा। गाइज ये SPDT का Relay है, SPST, DPDT, DPST सब प्रकार का Relay आता है। तो यहाँ पर देखिए इस SPDT के Relay में कुछ इस प्रकार से पिन होते हैं। ये है हमारा कॉइल 1, कॉइल 2 और ये है कॉमन का, और ये है नॉर्मली क्लोज, नॉर्मली ओपन का पिन। ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आया होगा, लेकिन डोंट वरी, आप इस वीडियो को देख क्यों रहे हो, सारा चीज़ समझने के लिए ना। वेल, तो मैं आप लोगों को सभी चीज़ एकदम डिटेल में समझाऊंगा, ऐसा समझाऊंगा जो कि आप कभी भूलोगे ही नहीं। आप बिना किसी थियोरिटिकल पेज को देखे हुए अपने दिमाग में बैठा करके आप इसे किसी भी Circuit में यूज़ करना सीख जाओगे। सही में बता रहा हूँ, इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ये देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। टोटल, अ, सबसे पहले Relay को ना आप इस टाइप में रखना, और यहाँ से देखिए जिस साइड में 3 पिन होता है ना, उस साइड में देखिए ये जो कॉइल 1 और कॉइल 2 है, एक्चुअली में होता क्या है ना Relay में, इसमें ये कॉइल लगा होता है और कॉइल में जब पावर सप्लाई जाता है ना तो ये एनर्जाइज होता है, और एनर्जाइज होने के कारण से जो हमारा कॉमन का पिन होता है वो नॉर्मली क्लोज से नॉर्मली ओपन में टच हो जाता है, और जैसा ही पावर सप्लाई हटता है वो फिर अपना एनर्जाइज ख़त्म हो जाता है, और फिर क्या होता है कि अपने रियल पोजीशन में आ जाता है स्विच। तो ये देखिए ये कॉइल वाला पिन हो गया। तो जब कॉइल वाला पिन में हमेशा हमें पावर सप्लाई देना होता है, पॉजिटिव नेगेटिव, और इसमें क्या होता है कि हमेशा हमें एक डायोड लगा करके देना होगा। वो क्यों, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक डायोड को लगाना, नहीं तो Relay खराब हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे ये कॉइल वन कॉइल टू हो गया और एक कॉमन पिन हो गया, फिर ये नॉर्मली क्लोज नॉर्मली ओपन। आइए अब मैं यही, यही चीज़ थोड़ा कॉपी में समझा देता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में बहुत ही आसानी होगी। देखिए मैं नाम लिख करके भी बताने जा रहा हूँ। ये देखिए एक है ये कॉइल वन, ये कॉइल टू। तो कॉइल कुछ इस तरह से बना होता है। कॉइल जैसे कि आप मानो ना कि एक इंडक्टर लगा हुआ है यहाँ और यहाँ पे, तो इंडक्टर ये कॉइल वन इसे या कॉइल टू, आप चाहे तो कॉइल वन इसे भी बोल सकते हो, कॉइल टू इसे भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पावर सप्लाई या तो पॉजिटिव इस साइड, इस साइड, किसी साइड में दे सकते हो डीसी वाला। और अब बात करते हैं कॉमन का। गाइज जब भी पावर सप्लाई देते हैं ना तो एनर्जाइज हो जाता है। जो कॉमन वाला पिन है इसे कॉमन का बोलते हैं। ये कॉमन वाला पिन क्या होता है, जब पावर सप्लाई नहीं दिया हुआ रहता है उस टाइम पे क्या होता है कि जो पिन है हमारा वो इसमें नॉर्मली क्लोज में टच रहता है, और जैसे ही पावर सप्लाई हमारा इस कॉइल में दे दिया जाता है ना, पावर सप्लाई जब यहाँ पे आ जाता है उस टाइम पे यही पिन हमारा इसमें टच हो जाता है नॉर्मली ओपन पे। मैं अभी समझाऊंगा आप लोगों को कोई भी सर्किट का एग्जाम्पल दे करके कैसे काम करता है और कहाँ पे हम इसका बेहतरीन यूज़ कर सकते हैं। अब मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कोई भी सर्किट अगर आपको बनाना है उसमें क्या करना होगा ना कि कॉइल वन कॉइल टू है उसमें एक डायोड लगाना होगा, और डायोड मैंने इसमें कॉइल में कनेक्ट कर दिया। क्यों लगाते हैं वो मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में, बहुत ही अच्छा पॉइंट है यह, इसीलिए मैं स्पेसिफिक वीडियो बनाऊंगा। तो इसमें पॉजिटिव कनेक्ट करना है, इसमें नेगेटिव कनेक्ट करना है। तब जैसे ही पावर सप्लाई कनेक्ट करोगे ना तो ये जो कॉमन वाला पिन है वो इसमें टच रहता है, जैसे ही पावर सप्लाई आएगा वो इसमें टच कर देगा, समझ रहे हो। और जब पावर सप्लाई हट जाएगा तो ये इसमें ऑटोमेटिकली टच हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से हमारा ये काम करता है Relay. तो normally close normally open pins याद रखना है, क्योंकि जब Wiring आप कनेक्ट कर रहे होगे Relay में उस टाइम पे बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही काम आने वाला है ये चीज़। बहुत सारे जगह में लिखा हुआ रहेगा ना तो उससे समझने में आसानी होगी। एक बार आप डी टू यहाँ पे देख लो, एकदम इसी के अनुसार से मैंने इसमें सर्किट डायग्राम बनाया हुआ है। ये नॉर्मली ओपन हो गया इस साइड वाला और नॉर्मली क्लोज हो गया इस साइड वाला। जो कॉमन का पिन है वो मैंने यहाँ पे रख दिया है, और यहाँ पे रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी वर्किंग तो सब सेम है। और कॉइल का काम ये हो गया। तो कुछ इस तरह से हमारा ये हो गया हमारा Relay का diagram. अब हमें ये समझना है कि इसका यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं। गाइज मैं एग्जांपल देता हूँ बहुत ही बेहतरीन सा। आप मान लो कि एक कोई सा भी बल्ब जला रहे हो एक आ, सोलर पावर से और जला रहे हो आप पावर सप्लाई, जैसे 220 वोल्ट का पावर सप्लाई आता है हाउस वोल्ट, उसमें तो आप चाहते हो कि सोलर पावर वाला जो हमारा एनर्जी है उससे भी हमारा बल्ब जले जब लाइट चली जाए तब, या तो फिर लाइट आए तब भी, एज और विश जैसा आप करना चाहो कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, एक 12 वोल्ट का एस एम पी एस लेंगे और पॉजिटिव नेगेटिव इसमें कनेक्ट कर देंगे। ध्यान रखना डायोड ऐड करके कनेक्ट करेंगे हम। तो ये देखिए पॉजिटिव नेगेटिव कनेक्ट करके करेंगे और 220 वोल्ट पावर सप्लाई वाले में लगा देंगे उस अडप्टर को। तब क्या होगा कि पावर सप्लाई जब आ रहा होगा 220 वोल्ट से, यानी कि मेन पावर सप्लाई उस टाइम पे ये ऑन रखेगा, और ऑन रखेगा यानी कि हम क्या करेंगे कि जो सोलर पावर का पावर सप्लाई है वो एक कॉमन में जुड़ेगा, है ना। एक जो भी हमें यूज करना है पावर सप्लाई वो तो स्विच में हम कैसे यूज करते हैं, सीरीज में कनेक्ट करते हैं कोई सी भी वायर को, वैसे ही इसमें भी हमें सीरीज में ही कनेक्ट करना है। तो सीरीज में हमें कनेक्ट करना है तो कोई सा भी, जैसे सोलर वाला पावर सप्लाई है तो यहाँ पे हमें एक कॉमन में कनेक्ट करना होगा और एक इसमें, या तो फिर इसमें, जैसा आप यूजेज चाहते हो। हम क्या करेंगे कि मेन पावर सप्लाई वाला 12 वोल्ट का इसमें कनेक्ट करेंगे। जब लाइट रहेगी तो हमारा क्या होगा, नॉर्मली ओपन पे चला जाएगा स्विच, है ना। और जब लाइट नहीं रहेगी तो फिर नॉर्मली क्लोज पे रहेगा हमारा। तो क्या करना होगा, जो सोलर वाला पावर सप्लाई है ना, उसका वायर एक यहाँ पे यहाँ पे कनेक्ट करना होगा। उसके बाद फिर हम जैसे जब लाइट रहेगी यानी कि एस एम पी एस से पावर सप्लाई इसमें आ रहा होगा कॉइल में, तब यह एनर्जाइज रहेगा। एनर्जाइज रहेगा तो इस साइड में कर देगा, यानी कि इस साइड में, यानी कि जो यूज हो रहा होगा हमारा बल्ब वो तो हमारा यूज हो रहा होगा 220 वोल्ट का मेन पावर सप्लाई से। और जैसे ही लाइट जाती है वो हमारा इसमें से ट्रिगर कर देगा, इसमें से ऑफ हो जाएगा ये नॉर्मली क्लोज में। तो नॉर्मली क्लोज से फिर हमारा जो सोलर पावर का पावर सप्लाई है वो यूज हो रहा होगा। तो कुछ इस तरह से हम Relay का यूज कर सकते हैं और इस प्रकार से फंक्शन करता है हमारा Relay. कोई भी सर्किट में इसी प्रकार से हम दिमाग लगा लगा करके ना बहुत सारा प्रोजेक्ट को डील कर सकते हैं। एक और एग्जांपल मैं देने जा रहा हूं आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन सा, जैसे कि आप इसे अर्डिनो से भी कनेक्ट कर सकते हो। अर्डिनो से Relay को कंट्रोल करने के लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, जैसे कि मैं डाई कूलर को ऑटोमेटिक बनाया था, उसमें से भी Relay और अर्डिनो का यूज किया था। उसी प्रकार से आप भी यूज करना सीख जाओगे उस वीडियो को देख करके। तो यहाँ पे हमें एक ट्रांजिस्टर वगैरह का सर्किट यूज करना होगा थोड़ा सा, तब पाँच वोल्ट का सिग्नल देंगे, ट्रिगर करेगा, तब हमारा एक्टिव होगा ये। और डायरेक्ट अगर छः वोल्ट का है तो छः वोल्ट में देंगे, या बारह वोल्ट का है बारह वोल्ट में देना होगा फिर। तो कुछ इस प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं। एक और मेन पॉइंट मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। जैसे कि ये तो हमारा Relay 12 वोल्ट 6 वोल्ट में काम कर रहा होगा, लेकिन इसका जो स्विच वाला है, जैसे 220 वोल्ट का हो गया, 12 वोल्ट का हो गया, 6 वोल्ट का हो गया, स्विच का जो सीरीज में हम कनेक्ट करेंगे वो इसके मेन पावर सप्लाई से कोई मतलब नहीं रहता है। तो यहाँ पे जो सीरीज में है वो आप कितना का भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि ये Relay 12 वोल्ट पे हमारा काम कर रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है, तो इसके स्विच के जगह पे हम 220 वोल्ट का तार का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि 220 वोल्ट का बल्ब का वायर है ना, तो उसको भी सीरीज के रूप में हम यूज़ कर सकते हैं। कॉमन टू नॉर्मली क्लोज या तो फिर कॉमन टू नॉर्मली ओपन वाले पिन में यूज़ कर सकते हैं। 220 वोल्ट का भी यह आराम से काम करेगा। चाहे तो आप 6 वोल्ट का भी यूज़ कर रहे हो Relay ना, तो ये हमारा 6 वोल्ट से ऑन ऑफ हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आप 220 वोल्ट का भी यूज़ कर सकते हो। उसका जो मैक्सिमम करंट लिमिट है वो इस साइड में यहाँ पे हमारा लिखा हुआ रहता है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है 10 एम्पियर और 250 वोल्ट। अगर 250 वोल्ट का पावर सप्लाई और 10 एम्पियर मैक्सिमम तक काम करेगा ये 6 वोल्ट वाला। 12 वोल्ट वाले में भी इससे थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन कम है इसमें। ये 250 वोल्ट 7 एम्पियर का है, ये हो गया हमारा एसी का। और डीसी में है 120 वोल्ट 12 एम्पियर तक मैक्सिमम यह काम कर सकता है। तो ये स्पेसिफिकेशंस इस Relay पे लिखा हुआ रहता है, वो आप देख करके पढ़ करके यूज कर सकते हो। आगे मैं आप लोगों को और भी बताऊंगा आर्डिनो से कंट्रोल करने के लिए और डिफरेंट डिफरेंट Circuit में यूज करके भी दिखाऊंगा आप लोगों को। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो। बाय गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।